नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम चौथी कक्षा की हिंदी की पाठ्य पुस्तक झिलमिल में पाठ बारह तोको का देश के प्रश्नोत्तर करेंगे, जिसमें प्रश्न क तोको के देश का नाम बताते हुए उसकी एक विशेषता लिखें। तो चलिए पहले हम प्रश्नों के उत्तर पाठ में ढूँढने की कोशिश करेंगे और फिर सा, एक साथ सभी को लिखकर याद करेंगे। तो चलिए पहले प्रश्न का उत्तर ढूंढते हैं पाठ में। प्यारे बच्चों, पाठ बारह तोको का देश किस देश के बारे में है? जापान के बारे में है। तोको के देश का क्या नाम है? जापान, जो कि हमें यहाँ पर पहले गद्यांश में ही बताया गया है। उस देश का नाम है जापान और उस देश को सूर्योदय का देश कहते हैं। जापान बहुत से द्वीपों से मिलकर बना है। ये सारी क्या है? उस देश की विशेषताएँ हैं और इस पूरे पाठ में तोको के देश यानी कि जापान की विशेषताएँ भरी पड़ी हैं। हर एक लाइन में जापान की कोई ना कोई विशेषता बताई गई है। यहाँ पर देखिए, हम देखते हैं कि इस पैराग्राफ में भी वहाँ हमारे घरों की भांति ईंट पत्थर सीमेंट के घर नहीं होते। तोको ने बताया जापान में भूकंप बहुत आते हैं। इस तरह से कहीं भी हम देखेंगे तो जापान की बहुत सारी विशेषताएँ हैं। ये भी तोको के देश में चावल और मछली का भोजन अधिक पसंद किया जाता है। यहाँ पर देखिए तोको को जापानी होने पर गर्व है। जापान के लोग परिश्रमी और ईमानदार होते हैं। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि हम पहले प्रश्न के उत्तर में तोको के देश का नाम बताते हुए उसकी कोई भी पूरे पाठ में से कोई भी एक विशेषता लिख सकते हैं। हम कैसे लिख सकते हैं? हम लिख सकते हैं कि तोको के देश का नाम है जापान है और जापान के लोग परिश्रमी और ईमानदार होते हैं। उसके बाद है प्रश्न ख, जापानी लोगों को भोजन में क्या-क्या पसंद है? तो इसके लिए हम पेज छिहत्तर पर ये लास्ट वाले पैराग्राफ में देखेंगे, तोको के देश में चावल और मछली का भोजन अधिक पसंद किया जाता है। चावल के साथ साथ सब्जियां और फल भी बड़े चाव से खाते हैं। हरी चाय और कॉफ़ी भी शौक से पीते हैं। तो हम यहाँ से लिखेंगे कि जापानी लोगों को भोजन में चावल और मछली अधिक पसंद है। इन्हें सब्जियां, फल, हरी चाय और कॉफ़ी भी पसंद है।
उसके बाद है प्रश्न ग, चेरी उत्सव कब मनाया जाता है? जापान फूलों व त्योहारों का देश है। यहाँ फूलों के खिलने पर त्योहार मनाए जाते हैं। चेरी के वृक्षों पर जब सुंदर फूल खिलते हैं तो चेरी उत्सव मनाया जाता है। यहाँ से हम अपने प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। प्रश्न ग का उत्तर, चेरी के वृक्षों पर जब सुंदर फूल खिलते हैं तो चेरी उत्सव मनाया जाता है। ये हमारे प्रश्न ग का उत्तर है। उसके बाद है प्रश्न घ, गुड़ियों का त्योहार कैसे मनाया जाता है? पेज नंबर सत्तर पर ही गुड़ियों का त्योहार यहाँ का एक विशेष त्योहार है जो मुख्यतः लड़कियों के लिए होता है। लड़कियाँ अपनी अपनी गुड़िया को रंग बिरंगी पोशाकों से सजाकर प्रतियोगिता के लिए ले जाती हैं। जिसकी गुड़िया सबसे सुंदर सजी होती है उसे पुरस्कार दिया जाता है। यहाँ से लेकर और यहाँ तक इसको हम छोटा करके लिख सकते हैं। कैसे? इस त्योहार में लड़कियाँ अपनी अपनी गुड़िया रंग बिरंगी पोशाकों से सजाकर प्रतियोगिता के लिए ले जाती हैं। सबसे सुंदर गुड़िया को इनाम दिया जाता है। अगला प्रश्न है, जापान के घर और हमारे यहाँ के घरों में बनावट में क्या-क्या अंतर है? यहाँ पर देखिए, वहाँ हमारे घरों की भांति ईंट, पत्थर और सीमेंट के घर नहीं होते। तोको ने बताया कि जापान में भूकंप बहुत आते हैं, इसलिए लकड़ी और कागज़ के घर होने पर अधिक नुकसान नहीं होता। और यहीं से हम अपना उत्तर लिखेंगे। कैसे? जापान के घर लकड़ी और कागज़ के बने होते हैं और हमारे यहाँ घर ईंट, पत्थर और सीमेंट के बने होते हैं। अगला प्रश्न है, जापान देश के त्योहार और हमारे देश के त्योहारों में क्या समानता है? तो हम इसका उत्तर देखते हैं। हम अपने प्रश्न का उत्तर यहाँ से लिखेंगे। देखिए, यहाँ फूलों के खिलने पर त्योहार मनाए जाते हैं। चेरी के वृक्षों पर जब सुंदर फूल खिलते हैं तो चेरी उत्सव मनाया जाता है। वैसे ही जैसे हमारे देश में सरसों के फूल खिलने पर बसंत उत्सव मनाया जाता है। तो यहाँ से हम कैसे लिखेंगे? जापान देश में चेरी के वृक्षों पर फूल खिलने पर चेरी उत्सव मनाया जाता है और हमारे देश में सरसों के फूल खिलने पर बसंत उत्सव मनाया जाता है।
पाठ से ढूँढने के बाद चलिए एक बार सभी प्रश्नों के उत्तर एक साथ दोहरा लेते हैं। प्रश्न क, तोको के देश का नाम बताते हुए उसकी एक विशेषता लिखें। तो इसका उत्तर होगा, तोको के देश का नाम है जापान और जापान के लोग परिश्रमी और ईमानदार होते हैं। प्रश्न ख, जापानी लोगों को भोजन में क्या क्या पसंद है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, जापानी लोगों को भोजन में चावल और मछली अधिक पसंद है। इन्हें सब्जियाँ, फल, हरी चाय और कॉफ़ी भी पसंद है। प्रश्न ग, चेरी उत्सव कब मनाया जाता है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, जब चेरी के वृक्ष पर सुंदर फूल खिलते हैं तब चेरी उत्सव मनाया जाता है। और उसके बाद है प्रश्न घ, गुड़ियों का त्योहार कैसे मनाया जाता है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, इस त्योहार में लड़कियाँ अपनी अपनी गुड़िया रंग बिरंगी पोशाकों से सजाकर प्रतियोगिता के लिए ले जाती हैं। सबसे सुंदर गुड़िया को इनाम दिया जाता है। और अगला प्रश्न है, जापान के घर तथा हमारे यहाँ के घरों की बनावट में क्या-क्या अंतर है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, जापान के घर लकड़ी और कागज़ के बने होते हैं। हमारे यहाँ घर ईंट, पत्थर तथा सीमेंट के बने होते हैं। और ये लास्ट क्वेश्चन है, जापान देश के त्योहार और हमारे देश के त्योहारों में क्या समानता है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, जापान देश में चेरी के वृक्षों पर फूल खिलने पर चेरी उत्सव मनाया जाता है और हमारे देश में सरसों के फूल खिलने पर बसंत उत्सव मनाया जाता है। आज हमने पाठ बारह तोको का देश के प्रश्नोत्तर सीखे हैं। इन्हें अच्छे से याद करके अपनी कॉपी में लिखिए और अपने अध्यापक के साथ व्हाट्सएप पर साझा कीजिए। धन्यवाद।